हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? This is Nidhi Gupta, your English coach at Adda247 English classroom. आज की वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं? आज की वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं सीबीएसई का sample paper for English exam. ठीक है, सीबीएसई ने क्लास टेंथ के लिए टर्म टू एग्जाम के लिए एक Sample Paper दिया है, जिससे कि आप लोग उसकी प्रैक्टिस कर सकें, उसको सॉल्व कर सकें और खुद को एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकें। आज की वीडियो में हम लोग भी वही करेंगे। स्पेसिफिकली आज की वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे इसका grammar section. What are we going to solve? We are going to solve grammar section. कितने मार्क्स का है Grammar Section? 5 marks का है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे मुझे क्वेश्चन करते हैं, मैम कितने मार्क्स का ग्रामर आएगा? देखो 5 मार्क्स का ग्रामर आएगा। दो क्वेश्चंस पर्टिकुलरली आने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 4 होगा और क्वेश्चन नंबर 5 होगा। ठीक है, क्या होगा? Question number 4 and question number 5। Question number 4 होगा 3 मार्क्स का, क्वेश्चन नंबर 5 होगा 2 मार्क्स का। 3 एंड 2 5, 5 मार्क्स की ग्रामर आपके एग्जाम में आएगी। ठीक है, ये वो 5 मार्क्स हैं जो आपको मिलने ही मिलने हैं, because बहुत इजी पोर्शन है गाइज, एक बार समझ लो, बहुत इजी पोर्शन है। ठीक है, देखो पहला जो क्वेश्चन है वो किस में होगा? वो होगा एडिटिंग पैराग्राफ का। आप इसको error detection भी बोल सकते हैं या आप इसको एडिटिंग पैराग्राफ बोलते हैं। बेसिकली एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, इसमें मिस्टेक्स हैं, ग्रामर की मिस्टेक्स हैं ऑब्वियसली, और आपको क्या करना है, उसको ढूंढना है। आपको, आ, ग्रामर की जो मिस्टेक है पहले उसको ढूंढना है और फिर उसका करेक्शन लिखना है। तो ये हो गया आपका एरर और ये हो गया आपका करेक्शन। ऐसी ही टेबल आपको अपने एग्जाम में बनानी है। ए बी सी ऐसे लिखोगे अपनी नोटबुक पे और एरर लिखोगे, फिर करेक्शन लिखोगे, उसके नीचे अपने आंसर्स लिख दोगे। एग्जामिनर देखेगा आपने सही लिखा है और आपको फुल मार्क्स उसमें मिल जाएंगे। ठीक है, एक बार में एक ही आंसर लिखना, दो आंसर्स मत लिखना। जो लिख दिया है ऐसे कट करके बार बार मत लिखना, अच्छे से सोच के just write answers, answer in one time. ठीक है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन कैसे है, अच्छे से क्वेश्चन पढ़ लो एक बार। The following paragraph has not been edited, not edited. ठीक है, there is one error in each line. Her line में क्या है, एक एरर है, एक इसमें है, एक इसमें है, एक इसमें है। ये वाला खुद से सॉल्व करके दिया हुआ है। Now identify the error, तो पहले आइडेंटिफाई करो और फिर क्या कर दो उसको, राइट इट्स करेक्शन। फिर इसका करेक्शन जो भी है वो यहाँ पे लिख दो। 1 mark for 1 correction. Clear हो गया। पैराग्राफ क्या है, देखो पैराग्राफ ये आपके सामने लिख रहा है, पहला वाला इन्होंने खुद सॉल्व करके दिया है। लाइन पढ़ते हैं, have you ever learn from a mistake, यही मिल गया। देखो ये have you ever learn, present perfect tense है। कौन सा टेंस है? Present perfect. Present perfect tense में वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है बेटा? थर्ड फॉर्म आती है। And what they have done, they have written first form. इसीलिए यहाँ पे इन्होंने खुद से लर्न को लर्न कर दिया, दे दिया ना करेक्शन, खुद से करेक्शन करके दिया है इन्होंने। So this has to be learned.
कैसे समझोगे मिस्टेक्स? देखो मैं बार बार एक ही चीज बोलती हूँ, your question itself has its answer. If you go further in this line, अगर आप इस लाइन में आगे जाओगे आप देखोगे, ये देखो कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। यहाँ पे भी प्रेजेंट परफेक्ट था, अगर आपको नहीं भी दिया होता आप खुद भी सॉल्व कर सकते थे। एक ही लाइन में आंसर भी दिया है, ऑलरेडी प्रेजेंट परफेक्ट यूज हो रहा है। ध्यान दो, देखो in a paragraph, that editing paragraph that is going to come in your exam, 90% chances are कि जो टेंस स्टार्टिंग में होता है, ठीक है, पूरा पैराग्राफ उसी टेंस पे बेस्ड होगा। टेंस मतलब प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। जब मैं टेंस बोल रही हूँ मेरा मतलब है प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। पहला टेंस कौन सा है ये बताओ, पहली लाइन में कौन सा टेंस है? प्रेजेंट का टेंस है ना, प्रेजेंट परफेक्ट प्रेजेंट का है ना। देखो प्रेजेंट का टेंस है तो पास्ट में पैराग्राफ जाएगा ही नहीं, 90% तो ऐसा ही होता है, ठीक। अगर आपने नरेशन ना चेंज कर दिया हो अगर, अ, पैराग्राफ का तो वो नहीं होता, तो वो प्रेजेंट में ही रहता है। समझो इस चीज़ को, एग्जाम में काम आएगा। अब देखो पूरे पैराग्राफ में अगर कुछ भी आपको पास्ट फॉर्म दिखे ना, पास्ट की हेल्पिंग वर्ब दिखे, आप समझ जाओ कुछ तो गड़बड़ है, and you have to focus there and you have to find out the mistake there. देखो अभी ये देखो वॉज, देख रहे हो, I am definitely sure ये क्या होने वाली है, एक मिस्टेक होने वाली है, जो क्योंकि जब प्रेजेंट में चल रहे हैं तो पास्ट का कोई काम वहां पे नहीं होगा। तो ये एक छोटा सा आइडिया है, इसीलिए टेंस सीखते हैं। टेंस एक बार आपको समझ आ जाए, स्ट्रक्चर समझ आ जाए। Have you ever learn from a mistake you have made, question पूछा है। Many should not admit doing so, ठीक है, शुड नॉट। अभी मैनी शुड नॉट एथिकली भी आंसर लाइक सेंटेंस सही नहीं है, ये बोलना चाह रहे हैं many do not admit doing so, many people do not, don't admit doing so. सुनने में भी आपको समझ आ जाएगा, और अगर वैसे भी ना समझ आए, देखो मैं फिर बोल रही हूँ हर लाइन में आंसर खुद होता है। देखो फॉर दोज हु डू, आपको दिख रहा है ये डू मतलब प्रेजेंट में चल रहा है, है ना। For those who do and those who do not, समझ रहे हो? तो क्या होगा यहाँ पे, शुड नॉट की जगह क्या आएगा, डू नॉट आएगा भाई, ठीक है। So many do not admit doing so for those who do, आ रहा है समझ में? तो ये है जो नहीं करते हैं और ये है जो करते हैं, तो आंसर क्लियर है। क्या आंसर होगा, do not. Many shouldn't admit doing, many don't admit doing so, for those who do there was no need for guilt. बोला था ना पास्ट में नहीं होगा, प्रेजेंट में ही होगा। इजी है, एक बार में समझ आ गया। अब जब ये है तो पता है आगे मिस्टेक कोई होगी नहीं, एक लाइन में एक ही मिस्टेक है, ठीक है। इजी था ना समझना, बताओ।
अभी देखो ये जो फैक्ट आपको बताया है ना टेंस के ऊपर, एक मिस्टेक टेंस का ज़रूर होता है, एक मिस्टेक टेंस का ज़रूर होता है। So you have to find it out कि अगर प्रेजेंट में चल रहा है तो प्रेजेंट ही होगा, and if the sentence, the paragraph has started in past tense then the entire paragraph should be in past only. 90% cases में ऐसा ही होता है, तो आप उसका बेनिफिट ले सकते हो। आगे बढ़े, इसका तो क्लियर हो गया। वी ऑफन मेक मिस्टेक्स, देखो ये ऑफन भी प्रेजेंट में है, सारा प्रेजेंट में ही है। We often make mistakes while taking risk, ठीक है, but all brush them aside and learn, all many people, ठीक है, ये किसकी बात हो रही है, यहाँ भी था ना मैनी, इसी मैनी की बात हो रही है। तो देखो मैं आपको बार बार क्या बोल रही हूँ बेटा, आपके पैराग्राफ में ही सारे आंसर्स ऑलरेडी होते हैं। जब यहाँ पे मैनी लिखा है तो यहाँ ऑल लिखने का कोई सेंस नहीं है, तो आंसर क्या होगा, मैनी। क्लियर हो गया। So while taking risk many brush them aside and learn, with that they usually don't make mistakes the next time. Clear हो गया। देखो एक ही वर्ड लिखना है, मैनी पीपल नहीं लिखेंगे, इसीलिए मैंने मैनी लिखा है और यही आपका करेक्ट आंसर है। अभी ये पूरा सॉल्व करने में कितना टाइम लगा? बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा अगर आपको ग्रामर आती है। ये पूरी ग्रामर को बेटा इंटीग्रेटेड ग्रामर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंटीग्रेटेड। इंटीग्रेटेड बेसिकली सारी ग्रामर, टेंसेस इसमें आ गए, मॉडल्स इसमें आ गए। देखो शुड नॉट का मीनिंग नहीं पता होता तो कैसे लिखते। सब्जेक्ट वर्ब कॉनकोड इसमें आ गया और सारे टेंसेस आपके इसमें आ गए। तो बेसिकली जितनी भी ग्रामर है, reported speech तो नीचे पूछी है, बेसिकली जितनी भी ग्रामर है वो आपकी सारी इसमें कवर हो जाएगी, इसीलिए आपको पूरी ग्रामर पढ़ना ज़रूरी है। अब ये तो हमने कर लिया सॉल्व, अब हम करेंगे नीचे वाला सॉल्व, ठीक है। इसमें तो हम दे दें आपको थ्री आउट ऑफ थ्री मार्क्स आपको इसमें मिल गए क्योंकि आपने ये बहुत अच्छे से सॉल्व कर लिया। कुछ और एडिटिंग पैराग्राफ्स में लेके आऊँगी चैनल पे, जिसमें हम लोग बहुत सारे एडिटिंग पैराग्राफ्स ऑलरेडी सॉल्व करेंगे, आपको प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी इसके लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चलो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग करेंगे नेक्स्ट सॉल्व, और वो है आपका ये reported speech का। मैंने बोला था ना नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट होगा आपका reported speech question number five. Question number five है किसका है, reported speech का है। reported speech एग्जाम में ऐसे ही आएगी, सिखाते टाइम हम लोग आपको सेंटेंसेस के थ्रू सिखाते हैं। आपके एग्जाम में कैसे आएगी, एग्जाम में वो आएगी एज अ कॉन्वर्सेशन। एक कॉन्वर्सेशन हो रही है किसमें, दो लोगों में, ठीक है। पहली कॉन्वर्सेशन में जो एक बंदा है वो कोई क्वेश्चन करेगा। देखो ये इन्होंने क्वेश्चन किया है, why did you do this, why did you cry, why did you leave me, why did you submit a blank sheet. तो ये हो गया आपका इंट्रोगेटिव का, इंट्रोगेटिव का, um, reported speech. और जो दूसरा बंदा होगा वो क्या है, आंसर देगा ऑब्वियसली। तो ये हो गया आपका स्टेटमेंट वाला reported speech. एक इसमें आपको क्या दे देंगे, इंपेरेटिव भी बीच में दे देंगे, तो आपका अल्टीमेटली पूरा reported speech इसमें कवर हो जाएगा। दो ही आएँगे ब्लैंक्स, दो ही ब्लैंक्स आएँगे, A blank and B blank. कितने मार्क्स का होगा, दो मार्क्स का होगा। ये आपको क्या करना है, ये आपको सॉल्व करना है। देखो अभी वीडियो में हम लोग इसको सॉल्व करेंगे और समझेंगे कि ये टू मार्क्स पूरे पूरे कैसे आएंगे। और ये Sample Paper में जो दिया है ना गाइज, मैं 90% आपको बोल सकती हूँ सेम टेंस आएगा। कौन सा टेंस है ये देखो, और what I am saying is ये वाला टेंस को ना रट लो, अभी नोटबुक लो और अभी जो चीट शीट मैं आपको देने वाली हूँ, basically I am going to give you some ideas phrases के ऊपर, तो वो आप अपनी नोटबुक में लिख लो because ये वाला पक्का आएगा, ये ही टेंस हमेशा आता है। और देखो कैसे सॉल्व करना है इसको समझो। बात हो रही है बायोलॉजी टीचर में और समीर में, ठीक है। बायोलॉजी टीचर बॉय है या गर्ल है बताओ, कौन बताएगा मुझे? बॉय है या गर्ल है, मैन है या विमेन है, आप मेरे को बताना। चलो ये बायोलॉजी टीचर और समीर के बीच में बात है, कॉन्वर्सेशन को पहले पढ़ लेंगे और फिर ब्लैंक्स में इसको रिपोर्टेड तरीके से, reported speech में लिखा गया है, इसको फिर सॉल्व करेंगे। बायोलॉजी टीचर बोलती है, बोलता है, because ये देखो सर है, ठीक है, तो बोलता है I instructed you to draw the diagram of bacteria. I instructed you to draw the diagram of bacteria. Why did you submit a blank sheet? Tense बताओ कौन सा है। मैंने जब reported speech पढ़ाया था क्लास में, मैंने आपको बोला था उससे पहले अपने टेंस से समझ लेना। टेंस बहुत ज़रूरी है बेटा, आपको बताना पड़ेगा which tense is this. Why did you, कौन सा टेंस है, कौन सा टेंस है? पास्ट सिंपल टेंस है। डिड किस में आता है? पास्ट सिंपल में आता है। टेंस की वीडियोस ऑलरेडी प्लेलिस्ट में है, एक बार चाहो तो देख लो। कौन सा टेंस है? Past simple. दो चीजें पता करना बहुत जरूरी होता है टेंसेस के लिए, एक टेंस कौन सा है, दूसरा कन्वर्ट किस में करना है। अगर डायरेक्ट में पास्ट सिंपल है तो इनडायरेक्ट में कौन से टेंस में कन्वर्ट हो जाएगा? Past simple changes to past perfect, past simple changes to past perfect. और इसीलिए मैं आपको बोल रही थी कि मैं आपको एक चीट शीट दे दूंगी जिससे आपको समझ आ जाएगा कि इसको सॉल्व कैसे करना है। देखो कहीं भी अगर आपको डिड दिखता है, इज इट क्लियर, दिख रहा होगा ना यहाँ पे, कहीं भी टेंस में आपको डिड दिखता है समझ जाओ क्या है, पास्ट सिंपल है, किस में कन्वर्ट होगा। अगर डिड होगा तो हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। चीट शीट है ये, ये चीट कोड है आपके लिए, आप इसको समझ लो। अगर आपके पास में डिड आएगा, ठीक है, डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो अगर ये आपकी reported speech में आएगा इस तरह से, वाई डिड यू, आंसर में आपको हैड के साथ थर्ड फॉर्म लिखना है, because past simple changes to past perfect, as simple as it is. Clear? चलो अभी देखो इसको, क्वेश्चन पढ़ ले और उसका आंसर साथ के साथ लिखते जाते हैं।
Why did you submit a blank sheet? Why did you submit a blank sheet? Answer में देखो क्या है। The biology teacher had instructed Sameer to draw the diagram of a bacterial cell and asked him, यहाँ तक का इन्होंने खुद सॉल्व किया है, आगे का हमें करना है। एंड आस्क्ड हिम, क्या पूछा है समीर से? Asked him why did you submit a blank sheet. Interrogative question जो होते हैं उसमें कंजक्शन क्या लगता है गाइज? उसमें कंजक्शन, वो जो क्वेश्चन मार्क होता है वो खुद ही एक कंजक्शन होता है, पता है ना आप लोगों को, रूल्स याद हैं। जो क्वेश्चन वर्ड होता है वो खुद ही अपने आप में एक कंजक्शन बन जाता है। तो यहाँ जो हम शुरू करेंगे वो हम शुरू करेंगे वाई से। वाई, अब ये जो वाई है ये क्वेश्चन वर्ड नहीं है, it's a conjunction. Conjunction मतलब दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम कर रहा है। तो यहाँ तक तो हमने लिख दिया that and, uh, a bacterial cell and asked him, मतलब the biology teacher asked him why, why is a conjunction. और यहाँ से हम सेंटेंस स्टार्ट करेंगे, why did you submit a blank sheet. Why pronoun चाहिए, प्रोनाउन कौन है? यू है। यू मतलब समीर है, समीर मतलब बॉय है, ही मतलब वाई ही। शीट देखो डिड होगा तो हैड हो जाएगा, क्या लिखेंगे? Why he had submitted, submitted. Clear हो गया ये, सब सबको समझ में आ रहा है? Why he had submitted a blank sheet, ये बायोलॉजी टीचर का क्वेश्चन है, एक मार्क आपको इसका मिल गया, ये आपका मार्क हो गया फाइनल। पास्ट सिंपल को पास्ट परफेक्ट में कन्वर्ट किया है, ठीक है, समझ लो इसको कैसे करेंगे। Why he had submitted, this is going to be your answer. अब किसको इसमें डाउट है? ये देखो आपका कंजक्शन है, ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है और ये आपका मेन वर्ब है। कुछ कंफ्यूजन तो इसमें होना ही नहीं चाहिए आपको। आगे बढ़े, आगे सॉल्व करें इसको, ठीक है। और देखो इसके आगे और क्या है। नेक्स्ट is, next क्या है? Sameer, sir I had drawn the diagram of bacteria. वो बताता है कि हाँ मैंने तो ड्रॉ किया है, तो इसका I think इन्होंने एज इट इज लिख दिया है। Sameer respectfully answer that he had drawn the diagram of bacteria but you can't see it. यहीं तक सॉल्व करो पहले। You can't see it, you, you कौन है, किसके लिए है यू? यू है सर के लिए। सर कौन है? लड़का है, तो क्या लिखेंगे? बट ही, या तो आप यहाँ ही लिख दो या फिर आप यहाँ द टीचर लिख दो, दोनों चीजें आप लिख सकते हो। So the but he can't हो जाएगा could not, can't क्या हो जाएगा?
Could not. See as it is रहेगा, but he can't see it, यहां तक सॉल्व हो गया। अब देखो इन्होंने आगे का भी एज it is नहीं लिखा है, तो हमको वो पूरा लिखना पड़ेगा। कैसे लिखेंगे? He can't see it because it, अब देखो ये जो इज है ये क्या हो जाएगा, वॉज हो जाएगा, because it was not visible, और बाकी का टू the naked eyes इन्होंने खुद ही लिख रखा है। हो गया सॉल्व, ये वाला मार्क भी मिल गया आपको, ये भी मार्क आपका और ये भी मार्क आपका। ठीक है, कैसे सॉल्व किया? अगर आपको रूल्स पता है तो आपको पता होगा can not किस में चेंज हो जाएगा, could not में हो जाएगा। डिड किस में चेंज हो जाएगा, हैड में हो जाएगा। दो ही थे, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, दो जो एग्जाम्पल्स आएंगे ना, एक तो ज़रूर से पास्ट सिंपल का आएगा, या तो प्रेजेंट सिंपल का आएगा या पास्ट सिंपल आएगा, क्योंकि ये आते हैं एग्जाम में। क्यों आते हैं? क्योंकि ये दोनों ना थोड़े से टफ होते हैं सॉल्व करने के लिए, इसीलिए ये आते हैं। ठीक है, तो चेक करना चाहते हैं कि आपने reported speech अच्छे से सीख लिया है कि नहीं सीख लिया है। तो फर्स्ट हो गया आपका ये वाला, जिसमें आपने क्या किया था, did not को, did not को हेड में कन्वर्ट किया था, हेड में, डिड को हेड में कन्वर्ट किया था। और दूसरा कौन सा था, कांट था, इसको आपने क्या किया था, कुड किया था। ये वाला इज है तो ये आपको वॉज करना ही पड़ेगा। I hope it is clear to you. ये आपके फाइव मार्क्स की ग्रामर है, मोस्ट प्रॉब्ली ये ही क्वेश्चंस इसी तरह से आएंगे, not exact this question but format यही वाला होने वाला है। आप लोगों को बहुत बहुत best wishes from my side कि आपके ग्रामर के पोर्शन में, Grammar Section में you get five out of five. We are going to solve more of these kind of exercises in the upcoming videos, so stay tuned and bye.